कि हमारे देशा दूभाग है जी कि इतिहास को सही परस्पेक्टिव में समय पर समाज के सामें रखना कि इसना किताबों का महत्म होता है कविताओं का महत्म होता है साहित्यों का महत्म होता है वैसा फिल्म जगत का भी महत्म होता है कि अधाथिं के डुनिया के सामने मातमा गांधी को हो अलों तư में प्रावी दुनिया मार्टी लुभर किंगी बात करता है कि सारे दुनिया मंदेल Александ picture में बात करता है देखिन दुनिया गांधी की चर्थय बहुत कम करता था कि अगर किसी ने उस समय हिम्मत के साथ काम करके महत्मा गांदी की जीवन पर पूरी फिल्म बनाई होती और दुनिया के सामने रखी होती तो साइध हम मैसेजिंग कर पाते हैं पहली बाट एक विदेश्थी जब गांदी फिल्म बनाई हो और उसकार के पूरसकार मिला तब ज लेकिन आप में देखा होगा इमर्जेंसी इतनी बड़ी घटना कोई फिल्म नहीं बना पाया क्योंकि सत्य को दबाने के लगाता प्यास हुई हमारी देश में भारत विवाजन जब हमने 14 अगस को एक होरर डेकर रुप में याद करने के लिए ताएं किया तो कई लोगों क बड़ी मुझीबत हो गई है कैसे बूल सकता है देश कभी कभी उस में सब्सक्राइब को मिलता है भारत विवाजन में अथन्टिक तो फिल्म नहीं बनी और इसलिए इन दिन आपने देखा होगा कश्मिर 5 फिल्म की चर्टा चल देगा और जो लोग हमेशा कि फ्रिडम आप एक्स्परेशन की जण्डे लेकर की गुमते हैं वह पूरी जमाहत बखला गी पिछे पाच्छे जिन से और ये फिर का तच्छों के आधार पर आट के आधार पर उसकी विवेशना करने के बजाए उसको डिस्क्रेडिद करने के लिए बड़ा मोहिन चला है अपने देखा हुआ एक पूरी इको सिस्ट्रीम कोई सत्य उजागर करने का साहस करे उसको जो सत्य लगा उसके पर शुद्र कोशिश की लेकिन उस सत्य को न समझने की तयारी न स्विकारने की तयारी है नहीं दु मेरा विशह कोई फिल्म नहीं है मेरा विशह है कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता हुआ अजर उसके कई पहलू उत रखते हैं किसी को एक चीज नजर आते कि दूसरी नजर आएगे जीन को लगता है कि फिल्म ठीक नहीं हुआ अपनी दूसरी फिल्म मनाएं कौन मना करता है है कि लेकिन दो खरानी हो रही है कि इस सत्य को इतने सानों तक दबागर के रखा उसको तप्षों के आधार बज्य बार लाया जा रहा है और कोई मेहनत करकर ला रहा है तो उसको पूरी को स्यूं लग ड़ी है उसे समय क protective radioactive उन्हों नहुंने सत्य के acqua कि खड़े होना उनकी जिम्मेबारी होते हैं और जिम्मेबारी मैं आशा करूँगा और सरोग निभाएंगे